स्टार इमेजिन के डायरेक्टर Dr. Sameer Bhati इस वक्त हमारे साथ हैं। Covishield vaccine हम और आप जरूर लगाए होंगे, क्योंकि कोरोना से बचने के लिए उस दौर में सभी को कहा गया था सरकार के द्वारा कि इस टीका को लगाना अनिवार्य है। लेकिन इन दिनों चर्चा इसलिए है कोविशील्ड को लेकर कि कहा जा रहा है कोविशील्ड लगाने वालों को हार्ट अटैक बहुत ज़्यादा आ रही है और भारत में हम देख रहे हैं कि युवाओं को खासतौर से नाचते गाते और खाते पीते घूमते वक्त किसी भी वक्त कहीं भी हार्ट अटैक आ रही है। समीर भाटी से जानेंगे आखिर क्या कारण है। सर, देख रहे हैं एक रिपोर्ट में भी कहा गया है, ब्रिटेन की एक रिपोर्ट आई है कि कोविशील्ड लगाने वालों को हार्ट अटैक ज़्यादा हो रही है और हम और आप भी देख रहे हैं India में किस तरह से आजकल यूथ को सबसे ज़्यादा हो रही है। क्या कारण मानते हैं, क्या कोविशील्ड से ही हार्ट अटैक हो रही है लोगों को?
आ, नहीं देखिए, जो ब्रिटेन के अंदर कोविशील्ड की जो बात चल रही है एस्ट्राजेनेका के नाम से वहाँ पर थी और भारत के अंदर वो Vaccine कोविशील्ड के नाम से लगी थी। तो आ, इसको रिपोर्ट को इस तरह से हमें देखना होगा कि आ, इसके अंदर पहले भी हम देख चुके हैं जो मल्टीपल स्टडीज़ आई थी ख़ास तौर पे covishield vaccine को लेके कि बहुत रेयर इसके अंदर होने की चांसेस रहती है क्लॉट की, बहुत ही बहुत रेयर कि अगर हम लाखों लोगों में देखें तो किसी को, तो वहाँ पर भी जो उसी तरह का कुछ जो साइड इफ़ेक्ट देखे गए थे तो ये उसी से रिलेटेड केस है। बट अगर ओवरऑल हम देखें कोविशील्ड की, तो क्योंकि कोविशील्ड की उस तरह से डिमांड एंड सप्लाई थी सबसे ज़्यादा, है ना, तो और दूसरा देखें तो ये एफिकेसी भी इसकी अच्छी थी, 90% से ज़्यादा ये एफिकेसी रही थी इस Vaccine की। हॉस्पिटलाइजेशन रेट को कम रखा था इसने और बीमारी की गंभीरता को भी रोका था। तो और दूसरा इमरजेंसी अप्रूवल, क्योंकि इतनी इमरजेंसी के अंदर वैक्सीन्स को अप्रूवल मिला था, सेफ्टी प्रोटोकॉल और सब में Vaccine ठीक पाई गई थी। मिनिमल साइड इफ़ेक्ट तो देखिए किसी भी Vaccine की अगर बात करें तो हमेशा रहते ही रहते हैं। हाँ, इस Vaccine की जो वो रिपोर्ट जो हम बता रहे हैं ब्रिटेन वाली, उसमें ये था कि इससे क्लॉट बनने के चांसेस रहते हैं बहुत ही रेयर वाले। हार्ट अटैक भी क्योंकि क्लॉट अगर बनता है, क्लॉट होने से किसी भी तरह की चीज़ आपका अगर कोरोनरी आर्टरी में गया तो आपको हार्ट अटैक हो सकता है, आपका ब्रेन के अंदर गया तो स्ट्रोक हो सकता है, तो उस तरह से। बट जो क्लॉट वाली टेंडेंसी है वो जिनको Covid हुआ था उनके अंदर भी थी, तो वो तो वैसे भी एक रिस्क फैक्टर था। पर अभी हम Vaccine को अगर ओवरऑल देखें तो Vaccine के बेनिफिट ज़्यादा रहे थे और अगर हम साइड इफ़ेक्ट देखें तो वो कंपैरेटिवली ना के बराबर थे। और दूसरा जो Young हार्ट अटैक वाला जो अभी हम देख रहे हैं, जो केसेस ज़्यादा नोटिस में आ रहे हैं, हालांकि ये केसेस पहले भी थे पर अभी ज़्यादा एस्केलेट हो रहे हैं, पर उसके पीछे के कई कारण हो सकते हैं। जो सडन कार्डियक अरेस्ट है या हार्ट अटैक है उसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। कई बार बहुत सारी ऐसी डिजीज़ होती हैं हार्ट की भी जो अनडायग्नोस्ड रहती हैं, जिसके बारे में हमें पता नहीं चलता, जैसे कार्डियोमायोपैथी हो गई या और भी हार्ट से रिलेटेड कई तरह की इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम्स। तो वो कई बार अनडायग्नोस्ड रहती है। तो ऐसा जब इंसिडेंट होता है, कोई हम हाई इंटेंसिटी वाली एक्टिविटी करते हैं, तो उस तरह उस टाइम ऐसे कार्डियक अरेस्ट आने की संभावनाएं बढ़ जाती है। और वैसे अगर हम देखें तो यूथ के अंदर जिस तरह से आजकल लाइफस्टाइल है, तो कई बार कई तरह के अनडायग्नोस्ड प्लाक भी रहते हैं। तो जब आप हैवी इंटेंसिटी वाली कई बार एक्सरसाइज करते हो या जैसे डांस है उसमें भी वो एक हाई इंटेंसिटी वाली एक्टिविटी होती है, तो उसमें वो प्लाक रप्चर होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अब एक तो यहाँ पे ये समझने की ज़रूरत है कि किसी भी तरह से हमें जिनको भी कोविशील्ड लगी है तो पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर वैक्सीन का साइड इफेक्ट होता है तो वो मैक्सिमम इमीडिएटली होता है, थ्री फोर वीक्स तक होता है, दो महीने तक आप मैक्सिमम मान के चलिए। पर अब तो कोविशील्ड लगे हुए भी लोगों को दो दो साल हो चुके हैं।
हाँ, तो अब वही सवाल है कि क्योंकि जब से ये रिपोर्ट आई है तब से लोग चिंता जाहिर कर रहे हैं, वो लोग खासतौर से जिन्होंने कोविशील्ड का दो या तीन खुराक लिया था, पैनिक हो गए हैं कि क्या मैं इन फ्यूचर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, इसमें बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब तो काफ़ी एक लंबा समय हो गया है और इस तरह का कोई अभी अगर होना, वो तो पास्ट जो भी था, जिनको अगर किसी को रेयरेस्ट कोई साइड इफ़ेक्ट हुए भी होंगे, बट अभी फ़िलहाल कोई इस तरह की चिंता वाली बात नहीं है, क्योंकि इसको लगे हुए लंबा समय हो गया। हाँ, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आगे भी क्लॉट या ऐसी संभावना को अवॉइड करने के लिए जितना हो सके हम अपनी लाइफस्टाइल का ध्यान रखें। जैसा कि हम हमेशा बात करते ही हैं कि अपने रेगुलर चेकअप्स वगैरह कराते रहें, ताकि किसी भी तरह की ख़ास तौर पे आ, कुछ चीज़ों को स्क्रीन करना ज़रूरी है, जैसे कि आपका ब्लड प्रेशर हो गया, ब्लड शुगर हो गया, और आप एक अपना कोलेस्ट्रॉल लेवल ज़रूर चेक करा लें। तो इन चीज़ों से आप पता लगा सकते हैं कि कहीं आपको कोई रिस्क फैक्टर है या नहीं। पर हाँ, वैक्सीन से संबंधित किसी तरह का कोई पैनिक या ऐसे घबराने वाली बात मैं समझता हूँ अभी कोई भी नहीं है।
तो जो रिपोर्ट ब्रिटेन ने जारी किया है, क्या वो कोविशील्ड पर ही आधारित था या उसका जो आ, कह सकते हैं जो वहाँ से लिया गया था जिनोम जिससे बनाया था यहाँ पे पूनावाला जी ने कोविशील्ड को, उसमें ये खामियाँ आई है?
आ, नहीं, देखिए, इस रिपोर्ट के अंदर ये था क्योंकि वहाँ पर इस तरह के 50 के करीब केसेस रिपोर्टेड हुए थे। आ, उनके अंदर इसमें था कि ये क्लॉट बनाने के इसमें रहते हैं, तो कंपनी ने ही कहा इस चीज़ पे इसको एक्सेप्ट किया था कि बहुत ही रेयर इसमें क्लॉट बनने का चांसेस रहता है। और वो तो वैसे भी अगर इसमें 2022 के अंदर भी इस पे एक स्टडी हुई थी, 2023 में भी स्टडी हुई थी, पिछले साल भी, उसमें भी पाया गया था कि क्लॉट का चांसेस रहता है, पर वो तो किसी भी वैक्सीन के अंदर किसी ना किसी तरह का साइड इफेक्ट रहता है। हर दवा के अंदर अगर हम बात करें तो साइड इफेक्ट तो रहता ही रहता है, पर इतनी लार्ज पॉपुलेशन में लग रही है तो उस लार्ज पॉपुलेशन में किसी ना किसी को साइड इफेक्ट होने का चांसेस बना रहता है। पर ओवरऑल अगर हम देखें तो वैक्सीन सेफ रही थी, उसकी एफिकेसी भी रही थी। तो ये वो वाली चीज़ है, ये पुराने वाले केसेस हैं जिसमें कंपनी ने भी कहा है कि हाँ इसमें रहता है, पर वो बहुत ही मिनिमल है, बहुत ही कम है। तो वहाँ पर एस्ट्राजेनेका के नाम से और भारत के अंदर कोविशील्ड के नाम से। पर हाँ, ये ज़रूर है कि वैक्सीन का अभी फ़िलहाल इस चीज़ से कोई इससे कोई ऐसा कनेक्शन नहीं है, क्योंकि इस बात को अब काफ़ी लंबा समय हो गया है। Covid जिनको हुआ था उसमें बल्कि ज़्यादा प्रॉब्लम रही थी। Vaccine लगने से तो ज़्यादातर अगर हम बात करें तो Vaccine ने तो उस समय प्रोटेक्ट ही किया था लोगों को।
तो साफ तौर से Dr. Sameer Bhati का कहना है कि जो लोग Covid से लगाए हुए हैं उनको पैनिक होने की जरूरत नहीं है, अपने लाइफ स्टाइल पे कंट्रोल करें, साथ ही रेगुलर टाइम पर अपना टेस्ट भी कराते रहे। कैमरामैन विकास झा के साथ केशव कुमार झा, Bharat 24, दिल्ली।